आपने पके हुए टमाटर की सब्ज़ी तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन कभी कच्चे टमाटर की सब्ज़ी खाई है? और अगर खाई है तो आज मैं जिस तरह बनाने वाली हूँ, डेफिनेटली आपने उस तरह तो कभी नहीं खाई होगी। तो चलिए आज बनाते हैं कच्चे टमाटर की सब्ज़ी और वो भी डिफरेंट तरीके से। तो यहाँ पे मैंने ले लिए है कच्चे टमाटर तो ये तकरीबन 500 ग्राम टमाटर है और ये टमाटर मार्केट में कभी कभी मिलते हैं, हमेशा देखने को नहीं मिलते हैं। तो मुझे दिख गई तो मैं लेके आ गई। तो चलिए टमाटर को पहले काट लेते हैं। तो टमाटर के ऊपर जो काला काला पार्ट होता है वो निकाल लेना है और उसे इस तरह स्लाइस में हमें कट कर लेना है। आप जिस तरह चाहो उस तरह कट कर सकते हो, लेकिन आज मैं डिफरेंट टाइप से बना रही हूँ तो मैं उसे इस तरह से कट कर रही हूँ। कच्चे टमाटर बहुत हेल्दी होते हैं क्योंकि उसके अंदर विटामिन ए, विटामिन सी और पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है। पके हुए टमाटर के कंपैरिजन में कच्चे टमाटर में ज़्यादा न्यूट्रिशंस होते हैं क्योंकि अभी ये कच्चे हैं। तो चलिए सारे टमाटर को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और अब मैं लेके आ गई हूँ लहसुन। तो इसके अंदर लहसुन का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है तो लहसुन ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मैंने छः से सात कलियाँ लहसुन की ले ली है और उन्हें छील लिया है। आप यहाँ पे हरे लहसुन का भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि अभी मार्केट में आ रहा है तो आप उसे भी ले सकते हो। अगर आप यहाँ पे हरा लहसुन ले रहे हो तो उसे एकदम बारीक चॉप करके लेना है। तो चलिए सारे लहसुन को मैंने छील लिया है और अब उसे डाल देते हैं एक ओखली में और उसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने से लहसुन एकदम बारीक पीस जाता है और इधर उधर उठता भी नहीं है तो नमक ज़रूर डालें। तो चलिए लहसुन को मैंने पीस लिया है और अब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च डालने से ये सब्ज़ी है, उसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें। और अब मैंने ले लिए हैं मूंगफली के दाने तो एक मुट्ठी भर के मूंगफली के दाने ले लिए हैं और चार से पाँच चम्मच मैंने ले लिए हैं तिल। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी भर के नमकीन। आप कोई सा भी नमकीन ले सकते हो। यहाँ पे मैंने खट्टा मीठा वाला नमकीन लिया है और अब इसे जार में डाल के इसे क्रश कर लेंगे। इसे एकदम बारीक क्रश नहीं करना है, थोड़ा सा हम दरदरा इसे पीस लेंगे। इसे कंटिन्यूसली नहीं चलाएँगे, इस तरह पल्स मोड पे हमें इसे चलाना है और दरदरा पीस लेना है। ये मिक्सचर दरदरा होगा तो इसका टेक्सचर सब्ज़ी में बहुत बढ़िया लगेगा। तो चलिए मैंने इसे पीस लिया है और अब मैं निकाल लेती हूँ एक कढ़ाई। आपको यहाँ पे मोटे तले वाली कढ़ाई लेनी है या फिर कोई नॉनस्टिक पैन लेना है। अगर आप पतले तले वाली कढ़ाई लोगे तो ये जो मिक्सचर हम इसके अंदर डालने वाले हैं, जो हमने बनाया है अभी, वो नीचे से चिपकेगा। तो इतना ध्यान रखें कि मोटे तले वाली कढ़ाई ले या फिर नॉनस्टिक पैन ले लें। और अब कढ़ाई में डालेंगे दो से ढाई चम्मच भर के तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के राई और एक चम्मच भर के ज़ीरा। राई और ज़ीरा फूट जाए, फिर उसके अंदर डालेंगे लहसुन का पेस्ट जो हमने बना के रखा है और इसे एक से दो मिनट हमें पका लेना है। लहसुन अच्छे से पक जाए, उसके अंदर से अच्छी सी खुशबू आने लगे, फिर इसके अंदर डालेंगे टमाटर। तो सारे टमाटर हम डाल देंगे। तो आप देख सकते हो कि टमाटर में कितना पानी है, क्योंकि ये कच्चे हैं और एकदम रसदार है। तो चलिए अब इसे मिक्स कर लेते हैं।
सब कुछ बराबर मिक्स हो जाए, फिर इसके अंदर डाल देंगे ये मिक्सचर जो हमने रेडी किया है। तो सारा मिक्सचर इसके अंदर डाल देना है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम यहाँ पे हमें लो रखनी है। तो चलिए सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके अंदर कर देते हैं थोड़े से मसाले। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। एक से दो चम्मच धनिया जीरा पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच गरम मसाला। अब इन सबको मिक्स कर लेना है और अब इसके अंदर डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पे अभी थोड़ा सा ही डालेंगे। तो तकरीबन एक कप जितना पानी मैंने लिया है और इसको मिक्स कर लिया है। बाद में ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे। अब इसे लो फ्लेम पे हम ढककर छोड़ देंगे पकने के लिए। तो चलिए तब तक हम सलाद काट लेते हैं। हमारे घर में रोज़ सलाद खाया जाता है क्योंकि सलाद सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है तो हमें रोज़ खाना चाहिए। तो चलिए इससे पहले हम सब्ज़ी को फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए पानी थोड़ा सा कम हो गया है तो अभी थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो तकरीबन आधे कप जितना फिर से मैंने पानी ऐड किया है और इसे मिक्स कर लिया है। तो इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, ज़रूरत लगे तो। और ये सलाद की मैं तैयारी कर रही हूँ तो यहाँ पे मैंने ले लिया है गाजर, उसे छील लिया है। अभी मूली बहुत बढ़िया आ रही है मार्केट में तो मूली भी लेंगे और बीट। हमारे घर में हर रोज़ बीट खाया जाता है, क्योंकि बीट में हीमोग्लोबिन की मात्रा ज़्यादा होती है और आजकल सबको हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम तो है ही। तो बीट हमें हर रोज़ खाना चाहिए। यहाँ पे मैं टमाटर भी लेके आई थी, लेकिन फिर मुझे याद आया कि आज तो मैंने टमाटर की सब्ज़ी बनाई है तो मैंने टमाटर को रहने दिया और बाकी सलाद मैंने कट कर लिया। बीच में मैंने सब्ज़ी को भी चेक किया, लेकिन उसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं थी। पानी इनफ था तो मैंने नहीं ऐड किया है और गैस की फ्लेम को मैंने लो ही रखा है। तो चलिए अब सब्ज़ी को फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। इसमें से तेल छूटने लगा है तो समझ लेना है कि हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी है। यहाँ पे तकरीबन मुझे एक कप जितना पानी लगा था, एक से डेढ़ कप जितना। और अब इसके अंदर डाल देंगे गुड़, क्योंकि जो टमाटर कच्चे वाले टमाटर है वो खट्टे होते हैं, इसीलिए इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी, खट्टी मीठी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना गुड़ डाल दिया है और फिर से गैस की फ्लेम को मैंने लो रखा है और इसे पकने के लिए मतलब कि गुड़ मेल्ट हो तब तक उसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तब तक यहाँ पे मैं सेक लेती हूँ पापड़, क्योंकि रुद्र को पापड़ बहुत ही पसंद है, उड़द के पापड़ है ये, और इसे मैं इस तरह सेक के ले रही हूँ। तो दो से तीन पापड़ मैंने यहाँ पे सेक लिए हैं। आप इसे फ्राई भी कर सकते हो, फ्राई करके भी ये पापड़ बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो चलिए हमारे पापड़ भी सीख गए हैं और अब फिर से एक बार सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी है। कितनी ग्रेवी वाली, कितनी रसदार हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। देखने में तो बहुत ही अच्छी लग रही है और खाने में तो बहुत बढ़िया ही होगी। तो चलिए लास्ट में इसके ऊपर डाल देते हैं धनिया और अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो चलिए इसके साथ हम बना लेते हैं पराठे, क्योंकि ये सब्ज़ी के साथ पराठे बहुत ही बढ़िया लगते हैं।
यहाँ पे मैंने बेल लिया है एक पराठा और यहाँ पे मैं त्रिकोण शेप वाला मतलब कि ट्रायंगल शेप वाला पराठा बना रही हूँ। तो इसे पहले बेल लेना है और इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल मतलब कि उसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल और इस तरह उसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे और फिर से एक बार बेल लेंगे। इस तरह पराठा बनाने से पराठे की हर एक परत अलग पड़ती है और पराठा हमारा बहुत ही बढ़िया बनता है, एकदम सॉफ्ट बनता है। तो चलिए पराठा मैंने बेल लिया है, उसे थोड़ा सा मीडियम बेलना है, एकदम पतला नहीं बेलेंगे और उसे सेक लेंगे तवी के ऊपर। यहाँ पे हमें फ्लेम को मीडियम रखना है, एकदम हाई भी नहीं रखेंगे और लो भी नहीं। मीडियम फ्लेम पे कोई भी सेकने वाली चीज़ पराठा बना रहे हो, आप थेपला बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, बहुत ही बढ़िया सिकती है, एकदम परफेक्ट सिकती है। तो इस तरह सारे पराठे मैं तैयार कर लूँगी। तो आपने देखा कि हमारा पराठा कितना परफेक्ट बन के रेडी हुआ है, उसकी सारी परत अलग हो चुकी है और एकदम परफेक्ट पराठा हमारा बन करके रेडी है। तो इस तरह अगर आप भी बनाओगे तो आपके भी पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पे दो चीज़ों का ध्यान रखेंगे, एक तो पराठे का आटा एकदम सॉफ्ट गूंथेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। तो इस तरह सारे पराठे मैंने बना लिए हैं। इस सब्ज़ी के साथ रोटी भी बहुत अच्छी लगती है, आप इसे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। थाली हमारी रेडी है तो चलिए अब इसे दे देते हैं रुद्र को, क्योंकि उसे स्कूल भी जाना है। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।